movie के स्टार्ट में हम लोगों को दो बहनें दिखाई जाती हैं और वो दोनों खेल रही होती हैं क्योंकि एल्सा के पास कुछ सुपर पावर्स थी और तभी वहाँ पर एल्सा गिर जाती है और एना को उससे चोट लग जाती है और एना बेहोश हो जाती है। तभी वहाँ पे क्वीन और किंग उनको लेके जाते हैं। वहाँ पे कुछ ट्रोल्स थे और वो एना को ठीक कर देते हैं और वो बोलते हैं कि एल्सा की पावर कंट्रोल से बाहर हो जाएंगी, इस वजह से उसको अपनी पावर पे कंट्रोल करना सीखना होगा और वहाँ से वो लोग वापस आ जाते हैं। और दिखाया जाता है कि पूरे महल को बंद कर दिया जाता है और एल्सा और एना को अलग कर दिया जाता है क्योंकि एल्सा को एक रूम में बंद कर दिया जाता है ताकि उसकी सुपर पावर्स की वजह से कोई प्रॉब्लम ना आए और उसकी सुपर पावर्स बढ़ने लग जाती हैं। इसकी वजह से उसके फादर उसको ग्लव्स पहना देते हैं ताकि वो किसी भी चीज़ को टच करे तो वो बर्फ़ ना बने। और यहाँ से सीन कुछ साल के बाद शिफ्ट होता है और अब उसके पेरेंट्स कहीं पर जाने लगते हैं क्योंकि उनको दूसरे मुल्क जाना था और वहाँ पे रास्ते में उनकी डेथ हो जाती है क्योंकि रास्ते में तूफ़ान आ जाता है। और उसके बाद अब कुछ सालों बाद दिखाया जाता है जहाँ पे अब एल्सा को वहाँ की क्वीन बनना था और वहाँ पे सब लोग बहुत खुश थे। वहाँ पे पूरी तरह तैयारियाँ की जा रही थी और आज महल के दरवाजे भी खुलने थे और एना बहुत खुश होती है और वो बाहर जाने लगती है क्योंकि उसको बहुत जल्दी थी बाहर के लोगों से मिलने, क्योंकि वो बहुत सालों से बाहर नहीं गई थी। पर वहाँ पे एल्सा बहुत परेशान होती है कि अगर सबको पता लग गया मेरी सुपर पावर्स के बारे में तो, और वो भी वहाँ से बाहर आती है और एल्सा सब लोगों से बाहर जाके मिलती है। और उसके बाद उनकी सेरेमनी स्टार्ट होती है, पर जैसे ही वो ग्लव्स उतारती है तो वो चीज़ें स्नो में बदलने लग जाती हैं और एल्सा उसके पास आने की कोशिश करती है, पर एना उसको अपने पास नहीं आने देती और वहाँ पे सबको पता चल जाता है उसकी पावर्स के बारे में और तभी वहाँ पे सब कुछ स्नो में बदलने लग जाता है, सब कुछ फ्रीज होने लग जाता है और एल्सा वहाँ से भाग जाती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई नुकसान हो मेरी वजह से, पर वहाँ का सारा पानी और सब कुछ स्नो में बदल जाता है और वहाँ पे बहुत ठंड हो जाती है और सबको लगता है कि वो एक विच है। पर एना सबको समझाती है कि वो कोई विच नहीं है, वो मेरी बहन है और वो वहाँ से चली जाती है ताकि वो एल्सा को वापस ला सके। और एल्सा एक ऊंची पहाड़ी पे आ जाती है और वो अब अपने ग्लव्स उतार देती है क्योंकि अब वो नहीं चाहती थी कि मैं वापस जाऊं और उन लोगों में रहूं। और वहाँ पे वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा महल तैयार करती है और उसमें वो रहने लग जाती है। और वहाँ पे वो एना जाती है एक शॉप में क्योंकि उसको वहाँ पर कुछ नज़र नहीं आता स्नो में। और वो जब शॉप में जाती है तो वहाँ पे एक आदमी आता है जो पूरी तरह से स्नो में ढका हुआ था और उसका नाम क्रिस्टोफ था।
और वो उससे कहती है कि तुम मुझे मेरी बहन तक लेके जाओ और मैं तुम्हें कुछ पैसे दूंगी और वो मान जाता है उसको उसकी बहन तक लेके जाने के लिए। और जब वो लोग वहाँ पे पहुँचते हैं तो एल्सा उसके साथ जाने से मना कर देती है और बोलती है तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। और वो उसको कहती है कि तुम यहाँ से जाओ और अब यही मेरी ज़िंदगी है, मैं अपने मैजिक के साथ यहाँ रह सकती हूँ और तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, वहाँ पे लोगों को तुम्हारी ज़रूरत है। और उसको याद आता है कि मेरी वजह से उसको चोट लगी थी और वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होने लग जाती है और वहाँ पे एल्सा का मैजिक कंट्रोल में नहीं रहता और आना को चोट लग जाती है और वहाँ से वो चली जाती है। और दूसरे शहर का एक प्रिंस वहाँ पहुँच जाता है ताकि वो एल्सा को मार दे और वहाँ का प्रिंस बन जाए। पर वो जैसे ही अंदर जाते हैं तो एल्सा उन पर अटैक करने लग जाती है क्योंकि वो नहीं चाहती कि मुझे कोई पकड़े और वो उनको अटैक करके मारने ही वाली थी। पर तभी वो वहाँ पर आ जाता है प्रिंस और बोलता है कि तुम्हें इन्हें नहीं मारना चाहिए, अगर तुम इन्हें मार दोगी तो तुम एक विच साबित हो जाओगी। और एल्सा वहाँ पर रुक जाती है और बोलती है कि मुझे पहले तुम लोग छोड़ दो और उसके बाद मैं तुम लोगों को कुछ नहीं कहूँगी, मुझे यहाँ पर रहने दो। और वो लोग उस पर अटैक करने लग जाते हैं और वहाँ पे वो लोग एल्सा के ऊपर अटैक करके उसको बेहोश कर देते हैं। और जब एल्सा की आंख खुलती है तो वो देखती है कि वो तो बंद है, उसको जेल में डाल दिया गया था। और वो वहाँ से बाहर जाने के लिए बोलती है कि मुझे ये सब कुछ ठीक करना होगा और वो वहाँ से बाहर जाना चाहती थी। पर तभी वहाँ पे वो प्रिंस आता है और बोलता है कि तुम अब यहाँ से बाहर नहीं जा सकती और तुम्हें यहीं पर रहना होगा और तुम जल्दी से सब कुछ ठीक कर दो। पर वो बोलती कि मैं ठीक नहीं कर सकती। और वहाँ पे वो क्रिस्टॉक एना को वापस लाता है और उसकी हालत बहुत ख़राब होती है और वो उनको रूम में लेके जाते हैं। पर वो प्रिंस उसको रूम में ही बंद कर देता है और वहाँ से चला जाता है ये कह कर कि अब ये तुम्हारा महल और ये तुम्हारा शहर, अब ये सारा कुछ मेरा है। और वो बाहर जाके सबको बताता है कि एना मर गई है, उसकी तबीयत बहुत ख़राब थी और सब लोग उसकी बात पे यकीन कर लेते हैं। और अब वो कहता है कि मुझे ये सब कुछ ठीक करना होगा। और एल्सा भी वहाँ से भाग जाती है क्योंकि वो यहाँ पर बंद नहीं रहना चाहती थी, वो सब कुछ ठीक करना चाहती थी। और वो वहाँ पे प्रिंस आता है और उसे बोलता है कि तुम्हें यहाँ से नहीं भागना चाहिए, तुम अब कुछ नहीं कर सकती। और वहाँ पे एना भी अब बर्फ़ की बनती जा रही थी और वो देखती है कि वो उसकी बहन को मारने वाला है और तभी वो वहाँ पे सामने चल जाती है और उसकी तलवार टूट जाती है और वो भी वहाँ पे बर्फ़ की बन जाती है। और वहाँ पे एल्सा देखती है कि एना मेरी वजह से बर्फ़ में बदल गई है और एल्सा रोने लग जाती है और तभी वहाँ पे एना ठीक हो जाती है और यहाँ पे ये सब कुछ ठीक करने लग जाती है। और एना बोलती है कि अब ये सब कुछ तुम ठीक कर सकती हो। और वहाँ पे वहाँ एक स्नोमैन आता है जो एल्सा ने ही बनाया था और वो बोलती है कि हाँ मैं अब ये सब कुछ ठीक कर दूँगी अपने मैजिक की मदद से और वो सब कुछ ठीक कर देती है वापस से।
और अब वो अपने स्नोमैन को भी एक क्लाउड देती है, जिसकी वजह से अब वो कभी पिघलेगा नहीं। और यहाँ पे ये movie एंड हो जाती है। अगर आपको movie पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching.